हलो दोस्तों स्वागत है आपका रीना रियल लाइफ में तो कैसे हैं आप सब उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और खुस होंगे तो यहां मैं आज आलू उबाल दी हूँ क्योंकि आज मुझे एक बहुत ही अच्छी रेसिपी बनाई है बहुत ही टेस्टी जिउ बहुत ही जलदी बन जाती है और खाने में बहुत ही अच्छी लगती है और आप इसे जारखन्ड और भीहार का फेमस बोल सकते हैं अज आलू चौप बनाने जा रही हूँ तो आलू मैंने रख दिया है उबालने के लिए और यहां पे लिया है हरी मिर्च टमाटर और धनिया पत्ता लिया है इसके हम चटनी बनाएंगे इसमें थोड़ा सा लेसन डालेंगे और इसके हरी वाले चटनी बनाएंगे हरी वाले चटनी के साथ है, आलू चौप का स्वाद कुछ ज़्यादा ही अच्छा लगता है तो यह मैंने चटनी के लिए तैयारी कर ली है और मसाले मैं कुछ इसमें एड करूँगी जो प्याज लिया है और हरी मिर्च फोड़ीशी फोड़ीशी लाल मिर्च लई है परति लसण लिया है। gearbox इतना वहला मिर्च लिए लए। नवी लिए। से सब आर पहले हम्पैत debah लिए लिए लिए। तो सारी टीयां हो चुकी है। बढ़र हम्पैर मेरों ओपने माथे में दोनाता सी धनिया साबुत धनिया डाला है जो एक साथ पीस जाएगा मसाले में तो यह मसाला रेडी हो गया है और हमारा हो गया है चटनी रेडी उसके बाद हमने लिया है बेसन थोड़ा सा मतलब ये लगभग 200 ग्राम के आसपास का बेसन होगा मैंने कोई नाप नहीं किया है बस अंदा अजवाइन पेट के लिए अच्छा होता है और स्वाद को भी बढ़ाता है तो मैंने लाला थोड़ा से यहां पर अजवाइन और चुटकी भर खाने का सोड़ा जिसको मीठा सोड़ा भी करते हैं अब इन सब को मिलाएंगे अच्छी तरह से और एक अच्छा सा मतलब थिक स तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाते जाएंगे हम उसके बाद इसको गोलते जाएंगे और जितना ज़्यादा हो सके आप इसे गोल सकते हैं मतलब अच्छी तरह से अप मिलाएंगे इसे उतना ही अच्छा आपका आलू चोप बन कर रेडी होगा तो यह मैंने मि च्बेसं भूलते रहेगा यहां पूल जागा डेशन ओधन सर्सो का दिधा चोड़ाई में टाला शर्सो का तेल और इसमें फोड़ा सा, फूरण एक चमच के करीब मैंने यहां पर डाला पंच फोरन फिर इसको थोड़ा चलाएंगे और डालेंगे मुठी भर बदाम यहां पर उसके बाद कासमेरी लाल मिर्श डालेंगे कलर के लिए आपको पसंद हो तो डाल सकते हैं ना हो तो भी डाल सकते हैं तो उसके बाद हमने जो तयार किया था मसाला वो हमने डाल दिया प्याज लसन अद्रख और धनिया का पेश जो था वो हमने डाल दिया उसके बाद इसको अच्छी तरह से चलाएंगे जब तक कि मसाले से तेल अलग ना हो जाए तब तक हम इसे चलाएंगे और अच्छी तरह स तेल अलग होने लगा है और यहां पे जो हमने बदाम जो मैंने बोला बदाम इसको हम लोग बोलते हैं बदाम पर एक्शल में यह मुझपली होता है पर हमारे यहां इसे बदाम ही बोला जाता है जारखन में इसे बदाम ही बोला जाता है तो मैंने बदाम बोल दिया तो आप पिर यहीं नहीं मालूम है मुझे मालूम रागा है मुझे मालूम है और इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक हम डालेंगे और हल्दी नहीं डाला है हमने क्योंकि हल्दी हमने बेसन में डाला है और यहां पर अगर हल्दी डालेंगे तो मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा मतलब लगा कि हल्दी को जादे ही हो जाएगा तो अगर आपको पसंद हो तो आप डाल सकते हैं कलर इससे हल्दी से थोड़ा सा और ज्यादा अच्छा आएगा तो मैंने नहीं डाला है तो ये हमारा अच्छी तरह से जो आलू वाला मसाला है वो रेडी हो गया है और ये मसाला काफी टेश्टी है और यहां पर मैंने डाल दिया लाष्ट में हरा धनिया काटकी डाल दिया है यहां पर उसके बाद इसको एक अच्छा सा मिक्स देंगे फिर इसे उतार कर थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे पांच से साथ मिनट तक इसको रखेंगे ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए और जब थोड़ा ठंडा हो जाए तो हम इसके इस तरह से गोल-गोल सी मतलब लड़ू से बना के रखेंगे तो ये मैंने गोल-गोल बना के इसका रख दिया है जितना मतलब बन पाता है जैसे आपको साइज पसंद है छोटा बड़ा किसी भी तरह का साइज आप कर सकते हैं इसको तो मैंने इस साइज का किया है या आप देख सकते हैं तो ये हो गया हमारा सारा आलो मैंने बना दिया गोल गोल सा उसके बाद मैंने कड़ाई दूसरी कड़ाई उसके बाद यहां पे डाला मैंने तेल और तेल को गरम होने देंगे उसके बाद गरम जब हो जाए अच्छी तरह से बहुत अच्छी तरह से गरम हो जाए तो हम इसका आज को धेनमा कर देंगे थोड़ा सा उसके बाद गोल-गोल आलू को हमने डाला बेसन में और चमच की सहाथा से हम इसे उठा उठा कर गरम तेल में डालते जाएंगे तो आप चाहें तो हाथ से भी कर सकते हैं पर हाथ क्या होता है कि बार बार धोना पड़ता है मैंने कटोरी में पानी रखाया है इसे बज़े से कि साइद मुझे हाथ से करना पड़े तो मैंने चमत से उठा के देखा तो ये अच्छी तरह से हो रहा था तो ये देखिए हमारा आलू चोप एकदम अच्छी तरह से गोल गोल बना है और इसे धीमी आज में पकाएंगे अच्छी तरह से चार-पांच मिनट पकाएंगे ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए कच्चा ना रहे तो ये देखे बन कर पहला बेश हमारा रेडी हो गया है आलू चोप का और ये मैंने उतार दिया अब इसे अब हम डालेंगे दूसरी बार इसमें तो आलू चोप दूसरी बार उतरते उतरते पहला बार का खतम होने को है अभी ये गर्मा गरम काफी अच्छा लगता है बहुत ही स्वाधिश्ट लगता है आप अपने घर में एक बार जरूर ट्राइ कीजे अगर अच्छा लगे तो मुझे कमेंट करके जरूर बताईए कि किन-किन लोगों ने ये एसी भी ट्राइ की है मेरी तो हरी चत्नी के साथ गर्मा गरम आलुचोप का नास्ता रेडी है आज आईए आप लोग भी खा लिजी बहुत अच्छा बना है बहुत देश्टी बना है तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लोग में तब तक के लिए बाई अपना ख्याल रखेगा और मेरा सपोर्ट बनाए कर दीजिएगा और सेर किजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ में आप